बैठिए।
Thank you.
या mister Yatharth Kaushik. Yatharth, you comfortable in Hindi?
Yes sir.
Hindi में बात करना चाहेंगे? आपको दोनों डोज लग चुकी है वैक्सीन की और फिलहाल कोई लक्षण तो नहीं है, तो मास्क हटा लीजिए।
Yes sir, दोनों डोज अभी तो कोई इलेक्शन नहीं है सर।
जी Yatharth, तो बातचीत शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि बिना अपना नाम दोहराए हुए अपने जाति धर्म समुदाय का कोई उल्लेख नहीं करना है, इसके बिना अपना परिचय दीजिए।
यस सर, मैं गुड़गांव से रहने वाला हूँ और मैंने अपनी स्कूलिंग डीपीएस मारुतिकुंज से की है और फिर मैं कॉलेज के लिए आईएसएम धनबाद गया। वहाँ से मैंने माइनिंग मशीनरी से इंजीनियरिंग की है और मेरी हॉबी वॉलीबॉल खेलना है।
कब की थी आपने इंजीनियरिंग?
सर मैं 2011 में गया था और 15 में पास आउट हुआ।
आप आईआईटी आईएसएम ग्रेजुएट हैं, सात साल से आप कर क्या रहे हैं?
सर उसके बाद मैंने दो साल जॉब की है और 15 से 17 तक मैंने जॉब की दो साल।
कहाँ, किस सेक्टर में?
सर माइनिंग में, माइनिंग कोल माइन में।
इसका मतलब आप अनएम्प्लॉयबल नहीं थे, आपको नौकरी मिल गई थी, फिर क्यों छोड़ी आप?
मैं अनएम्प्लॉयबल नहीं था सर, नौकरी मिल गई थी सर।
कोर सेक्टर में आपके पास जॉब थी,
मेरे मेरे दिमाग में सर पहले से ही था कि सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करनी है, तो उस टाइम पे मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए मैंने जॉब ले ली थी। लेकिन फिर मेरे को प्रिपरेशन के लिए अपने फाइनेंसेस, जॉब अच्छी थी सर, जॉब में कोई ख़राबी नहीं थी और मेरे को मज़ा भी आता था क्योंकि फील्ड जॉब थी। लेकिन फिर फाइनेंसेस के लिए फिर क्योंकि मेरे को सिविल सर्विसेज की कोचिंग ज्वाइन करनी थी तो मैंने दो साल जॉब की सर।
लेकिन अल्टीमेटली आप सिविल सर्वेंट बनना क्यों चाहते हैं जब आप आईआईटी आईएसएम ग्रेजुएट हैं और आपको माइनिंग सेक्टर में आप एम्प्लॉयबल हैं, आपको पहले भी नौकरी मिली है, I am sure कि बाद में भी मिल जाती, तो why you want to become a babu? आप डेस्क पे बैठे रहेंगे सुबह से शाम तक, ये पहले एक सेक्टर ए डिपार्टमेंट की फाइल, फिर बी डिपार्टमेंट की फाइल, what is it?
Sir मेरे को लगता है कि एक तो मेरे दिमाग में पहले से इनबिल्ट था कॉलेज के टाइम से ही, और मैं तब
बचपन की भूलों के लिए सारे जीवन थोड़े ना दुखी रहेंगे।
सर मेरे को नहीं लगता कि सिविल सर्विस में जाना कोई भूल है, क्योंकि एक्चुअल में मैं अपना प्रोफेशनल करियर उससे और एम्पलीफाई कर पाऊँगा, प्लस करियर ग्रोथ और अच्छी होगी।
I could have understand, मतलब ये स्वीकार किया जा सकता था कि ये बातचीत अगर हम लोग यूनियन सिविल सर्विसेज के लिए कर रहे होते, हम आईएएस की कर रहे हैं।
हाँ सर,
आप समझ पा रहे हैं आप क्या कर रहे हैं? आप कहाँ से हैं? आप तो गुड़गांव से हैं, कॉस्मोपॉलिटन जगह है।
हाँ
अब बिहार की सिविल सेवा में जाना चाहेंगे, वहाँ पे श्रम अधिकारी या पुलिस अधिकारी बनेंगे और ना आपको वहाँ की भाषा समझ में आएगी, ना वहाँ के लोग समझ में आएंगे, ना वहाँ का प्रशासन समझ में आएगा, और उसमें आनंद लेने की बात तो भूल जाइए।
सर यूपीएससी के लिए जब मैं प्रिपेयर मैं यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहा था तो उसमें भी तो सर कोई भी कैडर मिल सकता है। और जहाँ तक लैंग्वेज की बात है सर, मैं चार साल धनबाद में रहा हूँ, मैंने कल्चर देखा है वहाँ का, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं बिहार के, गाने सुने हमने भोजपुरी। <laughs> तो ऐसी तो सर कोई बात नहीं।
चलिए, आप जाना चाहते हो समझ में आता है, बिहार को क्या ज़रूरत है कि वो आपको आने दे?
सर वो तो स्किल पे डिपेंड करता है।
बताइए, ऐसी कौन सी स्किल्स आपके पास हैं जिसके चलते सात साल से बेरोजगार घूम रहा व्यक्ति अचानक बिहार की सेवा में ले लिया जाए?
सर मैं पाँच साल से बेरोजगार हूँ।
चलिए, पाँच साल से बेरोजगार घूम रहा व्यक्ति,
सर मेरे को नहीं लगता मैं बेरोजगार नहीं था, मैं अपनी
नहीं वो ठीक है, अपनी अपनी अपने आपके व्यक्तित्व में ऐसे कौन से गुण हैं जिनकी वजह से आपको लिया जाना चाहिए, ये बताइए।
सर मेरे को लगता है कि सिविल सेवा के लिए कुछ पर्टिकुलर सेट ऑफ स्किल्स चाहिए, जैसे इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए, क्राउड हैंडलिंग, ये सब चीज़ों के लिए मेंटल इंटेलिजेंस चाहिए, परसिवरेंस चाहिए, मल्टीटास्किंग चाहिए। तो मेरे को लगता है कि वो सब गुण मेरे में है, उनका बैलेंस एक अच्छा मेरे में है।
ओके, ये एक वजह हुई। बिहार को जानना भी चाहिए क्योंकि आप बिहार, मुझे बताइए कि बिहार में कितने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हैं?
बिहार को जानना भी चाहिए सर। सर मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, मैंने पढ़ा हुआ है, मैं सर एक गेस ले सकता हूँ।
कोई बात नहीं, डिस्ट्रिक्ट्स तो अच्छे से पढ़े होंगे। कितने ज़िले हैं?
Thirty eight sir.
अड़तीस ज़िले हैं। इन अड़तीस ज़िलों में कितने ज़िले ऐसे हैं जिन्हें हम एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स कहते हैं?
Sir I think twelve है।
क्या होते हैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स?
सर ये नीति नीति आयोग का प्रोग्राम है, जो डिस्ट्रिक्ट्स पॉवर्टी और जो वेरियस पैरामीटर्स है लाइक सैनिटेशन, वाटर, उनमें जो पिछड़े हुए हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए, इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए।
That is the only criteria backwardness, or there is there are some other factors also? Why they are called aspirational, not backward?
Sir that I don't know.
चलिए कोई बात नहीं, thank you ma'am.
Yatharth, जैसा कि सर ने भी आपसे बात की, तो हरियाणा से बिहार जो आप जा रहे हैं, तो क्या चैलेंजेस आप फेस करेंगे?
Yes मैम, आई थिंक के चैलेंजेस बहुत माइन्यूट है, इतने ज़्यादा चैलेंजेस नहीं है। बस मेरे को जो इधर अर्बन लाइफ है, कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, साइबर सिटी है, उसकी जो सुख सुविधा है वो नहीं मिलेगी। लेकिन आई थिंक मैं झारखंड में रहा हूँ, बहुत कंफर्टेबली रहा हूँ धनबाद में, वो भी कोई इतना अलग नहीं है। चार साल नहीं मैम, बाहर भी रहते हैं, बहुत ज़्यादा घूमे भी है।
वो तो कैंपस में रहे होंगे ना?
एज सच कोई इतने ज़्यादा चैलेंजेस नहीं है मेरे हिसाब से
कम सैलरी, कम सुविधाएं और आसपास कोई खास दोस्त भी नहीं, तो मैनेज कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे आप?
मैम, बट मेंटल सेटिस्फैक्शन रहेगा
किस चीज़ का मेंटल सेटिस्फैक्शन?
कि मैम सैलरी कम है मैं मानता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल सेवेंटी एटी थाउजेंड भी बहुत है बिहार में रहने के लिए।
शुरुआती सैलरी कितनी होती है एक ऑफिसर की?
मैम मेरा दोस्त है, मैंने उससे पूछा है, वो सिलेक्टेड है, उसको सेवेंटी फाइव इन हैंड मिल रहा है।
ठीक। ये बताइए कि अभी हाल ही के अंदर आपका राज्य यानी हरियाणा और बिहार दोनों में ही सेक्स रेशो में काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखी गई है।
हाँ मैम।
क्या सेक्स रेशो है बिहार की?
मैम बिहार की नाइन हंड्रेड एटीन है।
नहीं, अब अब जो नया N H F S ratio वो डाटा आया है उसके अकॉर्डिंग,
Ma'am N F H S का, एन एच एफ एस का मेरे को नहीं पता, लेकिन सेंसस की नाइन हंड्रेड एटीन है मेरे को यहाँ।
जो हाल ही के डाटा आए हैं उसके अनुसार हज़ार से ऊपर पहुंच चुकी है सेक्स रेशो
ओवरऑल इंडिया की मैम या बिहार की?
बिहार की।
ओके
ऐसा ही कुछ हरियाणा के साथ भी हो रहा है।
तो पहली चीज़ तो क्या आप, आप इन आंकड़ों पर विश्वास करते हैं?
मैम गवर्नमेंट आंकड़े है तो मैं विश्वास तो करता हूँ।
और क्या कारण है कि जो सेक्स रेशो है इतना तेज़ी से बढ़ा है?
मैम आई थिंक लोगों में अवेयरनेस जागी है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं। प्लस गवर्नमेंट जो हमारे समाज में सोच थी कि लड़की एक बर्डन है और डाउरी वगैरह का चक्कर, वो सब चीज़ें भी बहुत सारी कम हुई है। सुकन्या समृद्धि योजना, बहुत सारी महिलाओं के लिए बहुत सारी स्कीम्स आई है, तो इस वजह से मेरे को लगता है अब इकोनॉमिक इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंट नहीं रही है महिलाएं, वो इकोनॉमिक डिपेंड इंडिपेंडेंट हो गई है। तो इस वजह से सेक्स रेशियो में और माइग्रेशन का भी एक चक्कर है, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ बहुत सारी जगह खुल रही है, इंडस्ट्री स्प्रेड हो रही है, तो अब लोगों को माइग्रेट करना कम पड़ रहा है।
कम पड़ रहा है।
Yes.
ओके, तो आपको लगता है कि सेक्स रेशो जो बताई जा रही है वो ठीक है?
मैम मेरे को लगता है।
ठीक है। आप माइनिंग से रिलेटेड हैं, ये बताएं जो शेल गैस होती है उसके एक्सट्रैक्शन में ग्वार गम का प्रयोग किया जाता है, किस लिए किया जाता है?
मैम मेरे को नहीं पता है, ये पेट्रोलियम का थोड़ा इसमें सेगमेंट है, मेरे को नहीं पता इसमें।
अच्छा, ग्वार गम का वैसे उपयोग किस लिए किया जाता है?
मैम नहीं पता इसका।
नहीं, भोजपुरी सॉन्ग्स के बारे में आप मेंशन कर रहे थे, तो ये बताइए कि ऐसा क्यों कहा जाता है कि भोजपुरी सॉन्ग्स जो हैं वो वल्गरिज्म या फिर ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ वुमेन के लिए उनको एक्यूज़ किया जाता है?
हाँ मैम। मैम कुछ सॉन्ग्स ऐसे हैं और बने हैं जिनमें थोड़ी बहुत ऑब्जेक्टिफिकेशन है, लेकिन मैं मानता हूँ कि वो वहाँ का कल्चर है और ऐसा नहीं है कि बिहार में कोई वुमेन के लिए कोई गंदा कोई बर्ताव करता है या उनकी कल्चरल वैल्यू वहाँ पे कम है। अब कल्चर है सॉन्ग सुनने का, तो मैम मैं नहीं मानता कि ये कोई इतनी बड़ी बात है।
मतलब ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ वुमेन इतनी कोई वहाँ पे बड़ी समस्या नहीं है।
हाँ, इतनी बड़ी समस्या नहीं है क्योंकि सीता माँ वहाँ पे नाम ऐसे है कि सीता माँ को इतनी कल्चरल वैल्यू है, वहाँ पे उनकी पूजा की जाती है, तो मेरे को नहीं लगता। और नॉर्थ बिहार में खासकर वुमेन की बहुत अच्छी सोशल सिग्निफिकेंस है, तो मेरे को नहीं लगता वो एक कल्चरल वैल्यू है मैम। गाने सुनना तो सुनते हैं लोग, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई वुमेन के लिए कोई गंदा बर्ताव है, ऐसा कुछ मैंने नहीं देखा।
ओके, ठीक है। मेरा लास्ट क्वेश्चन है आपसे कि बिहार पॉलिटिक्स में बस एक समस्या बताइए जो सबसे ज़्यादा बड़ी लगती है आपको।
मैम मेरे को लगता है पॉलिटिक्स अभी भी बहुत बहुत हद तक कास्ट बेस्ड है और डेवलपमेंट बेस्ड नहीं है।
ओके, thank you Yatharth.
Yatharth. चलिए अभी कास्ट पे बात हो रही थी तो बिहार के अंदर कास्ट सेंसस पे चर्चा चल रही है, क्या बेनिफिट्स होंगे कास्ट सेंसस से?
सर कास्ट सेंसस से बेनिफिट होंगे, जो पिछड़ी कास्ट है उनको उसी लेवल पे रिजर्वेशन मिलेगा जितने लेवल पे वो अभी पॉपुलेशन में है, एक तो ये, और उनके लिए अच्छे से स्कीम्स डिज़ाइन हो पाएगी।
ओके, और इससे आपको लगता नहीं है कि जो कास्ट कॉन्फ्लिक्ट है वो भी बढ़ जाएगा?
सर डेफिनेटली स्टार्टिंग की स्टेज पे कुछ तो इधर उधर आर्टिकल्स लिखे जाएंगे, लोग एक दूसरे से कुछ कुछ बोलेंगे, लेकिन
अभी कास्ट पॉलिटिक्स है और कास्ट पॉलिटिक्स वहाँ पर आप देख रहे हैं डोमिनेट करें, अभी अभी आपने आपने यही बोला ना, और फिर कास्ट सेंसस भी हो जाएगा, तब तो ये और ज़्यादा डोमिनेट करने लगेगी, तो बुरा ही होगा।
हाँ सर, डोमिनेट डोमिनेट कर रही है सर। कास्ट सेंसस भी हो जाएगा सर। सर मेरे को लगता है कि कास्ट ऐसी चीज़ है जो इंडिया में ख़त्म तो नहीं होगी
मैं पूछ रहा हूँ कास्ट सेंसस कराने से चीज़ें और ज़्यादा बुरी हो जाएंगी, तो फिर डिमांड क्यों हो रही है?
सर।
कोई और तरीका नहीं हो सकता? अल्टीमेटली कास्ट सेंसस से आप क्या अचीव करना चाहते हैं? स्कीम्स लोगों तक पहुँचे, ठीक है ना, रिजर्वेशन हो, सोशल जस्टिस क्रिएट हो, तो कोई और तरीका नहीं हो सकता सिवाय कास्ट सेंसस के?
स्कीम्स लोगों तक अच्छे पहुँचे। हाँ हाँ सर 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 इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सकता है सर, इंडस्ट्रीज़ को स्प्रेड करे।
कैसे? चलिए बिहार के लिए, बिहार के लिए पर्टिकुलर डेवलपमेंट के लिए कोई तीन सुझाव दीजिए जो प्रैक्टिकली पॉसिबल हो सके।
हाँ सर, सर अभी जो प्रोग्राम है एक तो सात निश्चय, उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट करना चाहिए
कौन कौन से निश्चय हैं उसमें?
सर। उसमें एजुकेशन है, हर घर नल का जल है, उसमें सैनिटेशन है, उसमें महिलाओं का अधिकार, सुरक्षित रोज़गार, युवाओं को सम्मान, उनको उनके लिए एम्प्लॉयमेंट डेवलप करना वो है, और उसमें रोड है।
हम्म, चलिए, और ये सात निश्चय पे काम कर लेंगे।
हाँ सर। सर और मेरे को लगता है कि बिहार को अपनी जो रिसोर्सेज है उनको बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ करना चाहिए। फॉर एग्जांपल बिहार में 500 मिलियन टन गोल्ड रिजर्व है जो कि एकदम ही अंदर ही पड़ा हुआ है, उसको कोई यूटिलाइज़ नहीं कर रहा। गया और नवादा में मेरे ख्याल यूरेनियम रिजर्व है, किशनगंज में एक सेडिमेंट्री बेसिन है ऑयल का, कुछ यूटिलाइज नहीं हो रहा। फूड प्रोसेसिंग जो बिहार का मखाना है उसकी यूपी में होती है। तो इंडस्ट्री सर स्प्रेड हो सकती है बिहार में अगर अच्छे से। और अभी तो जो गंगा वाला जो वाटरवे है वो भी है, तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम हो सकती है।
क्या कारण है क्यों नहीं अभी तक इस पर काम किया गया? जैसे आपको पता है तो ऐसा तो है नहीं, बिहार के गवर्नमेंट को भी पता होगा, पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी पता होगा, इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं उनको भी पता होगा कि इस यूरेनियम भी है यहाँ पर, फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स लग सकते हैं, क्यों नहीं अभी तक इस पर काम किया गया?
हाँ सर। सर मेरे को लगता है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बिहार में आने से डरती है, क्योंकि एक तो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की थोड़ी गड़बड़ है उधर।
क्यों?
दूसरी चीज़ ये है कि अब तो खैर सड़क डेवलप हो गई है तो ट्रांसपोर्टेशन लॉजिस्टिक्स कॉस्ट बहुत कम हो गई है, लेकिन पहले वो भी नहीं थी, उसकी प्रॉब्लम थी। प्लस बिहार की सर इंडस्ट्रियल पॉलिसी मैं देख रहा था अभी भी शायद 2016 में ही है जो लास्ट आई थी, उसके बाद तो शायद काफ़ी स्टेट्स दो तीन बार ले आए।
मतलब विल पावर नहीं है वहाँ पर।
Will power sir कह सकते हैं, विल पावर नहीं।
चलो ठीक है। अच्छा बताइए कि रिजर्वेशन की भी बात की थी आपने, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन के लिए प्रोविज़न किन आर्टिकल्स में है?
सर आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 पॉजिटिव रिजर्वेशन जो एक ऊपर वाला एजुकेशन का है, नीचे वाला एम्प्लॉयमेंट का है। उसके अलावा जो लेजिस्लेचर्स में है वो सर एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन थ्री फोर्टीज़ की लाइन में है जो एंग्लो इंडियंस का है और एस सी एस टी का है।
चलिए ठीक है, ठीक है।
हाँ।
एंग्लो इंडियंस के लिए अब है हटा।
अब सर हटा दिए वन हंड्रेड फोर्थ अमेंडमेंट.
अच्छा, इकोनॉमिक बेसिस पर रिजर्वेशन प्रोविज़न कब किया गया इंट्रोड्यूस, किस अमेंडमेंट से?
सर इकोनॉमिक बेसिस पे रिजर्वेशन वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट से किया गया।
वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट से क्या? अच्छा, क्या लगता है ये मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, आपने पढ़ा होगा कॉन्स्टिट्यूशन, तो ये क्या मतलब राज्य के लिए बाध्यकारी होता है, स्टेट फोर्स्ड है स्टेट के लिए कि वो रिजर्वेशन दे ही दे, उसको प्रोविज़न करना ही करना है,
हाँ नहीं सर, नहीं नहीं नहीं, पार्लियामेंट बाय लॉ, जैसा उसमें लिखा हुआ है एम्प्लॉयमेंट में आर्टिकल 16 में लिखा हुआ है parliament by law can give और not give.
मतलब ये डिपेंड करता है, चाहे तो ना भी दे, और अगर दे रखा तो वापस भी ले सकते हैं।
हाँ हाँ सर, चाहे तो ना भी दे, तो दे रखा है तो डेफिनेटली कम कर सकते हैं, अगर इकोनॉमिक सिचुएशन उनकी इंप्रूव हो जाएगी तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगी एडमिनिस्ट्रेशन में तो।
गुड, चलिए। अच्छा, बिहार के बारे में ये बताइए, मधेसी समुदाय के बारे में जानते हैं?
सर हाँ जानता हूँ
क्या है मधेसी समुदाय?
सर, मधेसी समुदाय नॉर्थ बिहार में नेपाल बॉर्डर के अराउंड रहते हैं और उनका सर नेपाल में कन्फ्लिक्ट हुआ था जब कॉन्स्टिट्यूशन बनी थी, उतना ही पढ़ा है 2015 में।
अच्छा, नेपाल विजिट किया था अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, किस पर्पज़ से गए थे?
हाँ सर किया था।
अभी मई में ही गए थे।
आई थिंक तो पशुपतिनाथ टेम्पल में गए थे, मेरे को इतना याद है।
चलिए छोड़िए, ये बताइए बुद्धिस्ट सर्किट के बारे में जानते हैं क्या है?
हाँ सर, बुद्धिस्ट सर्किट के बारे में सर, ये स्वदेश दर्शन स्कीम के अंडर एक सर्किट बना है जिसमें बुद्धिस्ट की जो रेवर्ड जगह है, जैसे कि गया, सारनाथ, इन सबको डेवलप करना है ताकि टूरिस्ट इसमें अट्रैक्ट हो सके।
अरे ये हमारे फॉरेन पॉलिसी के लिए किसी तरीके से इससे कुछ हमें बेनिफिट मिल सकता है?
सर मिल सकता है।
कैसे,
नॉर्थ ईस्ट में सर बहुत सारी कंट्रीज़ है जो बुद्धिस्ट है, प्लस तिब्बत में बहुत सारे लोग हैं जो बुद्धिज़्म को फॉलो करते हैं, तो इससे जो इंडिया की सॉफ्ट पावर है वो इम्प्रूव होगी डेफिनेटली।
कहाँ कहाँ पे?
सर तिब्बत में है, नॉर्थ ईस्ट में है, south east, sorry sir, south east Asia, south east Asia गलती से बोल दिया मैंने, South east Asia.
north, चलिए sir।
Yatharth, Yatharth, आप तो भूगोल के विद्यार्थी हैं, मुझे बताइए कि हाल के समय में हमें बार बार वह चीज़ें दिखाई दे रही हैं जिन्हें हम एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस कहते हैं।
Yes sir. हाँ सर। हाँ सर।
बहुत सूखा पड़ रहा है, बहुत तेज़ बाढ़ आ रही है, तेज़ बारिश आ रही है, तूफान अलग अलग तरह के आ रहे हैं।
हाँ सर।
क्या कारण आप देखते हैं और जिसे हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं, क्या इट्स टाइम टू एक्सेप्ट कि ये एक वास्तविकता है, ये केवल एक वैज्ञानिक सिद्धांत नहीं है?
सर डेफिनेटली ये जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स है, क्लाइमेट चेंज का इनमें बहुत बड़ा रोल है। और क्लाइमेट चेंज सर अब तो शायद सभी मानते हैं कि वास्तविकता है, जो पहले मानते थे कि कल्पना है।
अगर क्लाइमेट चेंज एक वास्तविकता है तो हमारे फेडरलिज्म में उसके लिए क्या प्रावधान है? ये केवल केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है कि क्लाइमेट चेंज से लड़ा जाए या राज्य सरकारों की भी संविधान के तहत कोई भूमिका है?
सर राज्य सरकारों की भी भूमिका है। फॉर एग्जांपल जैसे अभी दिल्ली गवर्नमेंट ने बसेस को एक्सचेंज किया और एच सी एन जी की बसेस लेके आई है, तो वो एक बहुत बड़ा स्टेप है। ऐसी सर फेडरल स्टेट गवर्नमेंट्स भी सर अपने लेवल पे बहुत सारे इनिशिएटिव्स ले रही है।
तो कौन-कौन से विभाग राज्यों में क्लाइमेट चेंज के लिए हैं और केंद्र में कौन से हैं?
सर कौन कौन से? सॉरी मैं
विभाग, डिपार्टमेंट्स, मिनिस्ट्री कौन-कौन सी है क्लाइमेट चेंज से काउंटर करने के लिए स्टेट्स में और सेंटर में?
हाँ सर, सेंटर में तो M O E F C C जो अपनी नॉर्मल है, और national action plan on climate change जो पी एम काउंसिल के अंडर आता है।
ठीक है,
सर स्टेट में मेरे को सर एग्जैक्टली हर स्टेट का पता नहीं है, लेकिन इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री एक हर स्टेट में होती है जो कि क्लाइमेट चेंज से।
राज्यों के पास एक पर्यावरण मंत्रालय होता है।
हाँ पर्यावरण।
संविधान की सूची में कहाँ है पर्यावरण जो राज्यों के पास एक पर्यावरण मंत्रालय होगा? जैसे हरियाणा के पर्यावरण मंत्री कौन है?
सर हरियाणा के पर्यावरण में सर मेरे को नहीं पता सर इस बार हरियाणा में है कि नहीं है।
हरियाणा में पर्यावरण मंत्रालय है? नहीं, शायद ये बेहतर आंसर है। कोई बात नहीं। आपने ये लिखा है कि आपको वॉलीबॉल पसंद है।
हाँ सर वॉलीबॉल पसंद।
मुझे बताइए कि अगर हम वॉलीबॉल के खेल को देखें तो उसमें इस्तेमाल होने वाली जो गेंद है उसमें कौन कौन सी ज्योमेट्रिकल फिगर्स होती हैं?
हाँ सर। हाँ सर।
बॉल तो पकड़ी होगी।
हाँ सर बॉल तो पकड़ी है।
हाँ, वो बॉल जो है ठीक वैसी नहीं होती जैसी फुटबॉल होती है।
हाँ सर।
उसकी ज्योमेट्रिकल शेप्स जिस जिनसे बॉल बनती है वो अलग होती है। वो कौन कौन सी शेप होती हैं जो आपकी वॉलीबॉल में होती हैं?
सर ज्योमेट्रिकल शेप
जैसे पेंटागन होंगे, हेक्सागन होंगे, ऐसे सर्कल्स होंगे।
हम्म हम्म हम्म। सर मेरे ख्याल उसमें तो सर स्ट्रिप्स होती है लंबी लंबी जहाँ तक मैंने रेक्टेंगल हो गई।
उसके लिए कोई ज्योमेट्रिकल शेप का नाम नहीं है। वो रेक्टेंगल होता है या एलिप्टिकल होता है?
हाँ।
और क्या केवल वही स्ट्रिप्स ही होती है या कुछ और शेप्स भी शामिल होती हैं?
सर
आप वॉलीबॉल खेलते समय वॉलीबॉल को देख पाए कभी कि नहीं?
सर मैंने बहुत देखा है सर लेकिन आई थिंक पेंटागन हेक्सागन तो नहीं होता है डेफिनेटली स्ट्रिप्स होती है। सर
चलिए कोई बात नहीं, जाके एक बार देख लीजिएगा।
हाँ सर देख
Yatharth आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा।
thank you sir
आपका इंटरव्यू समाप्त होता है, आप जा सकते हैं।
thank you sir thank you ma'am thank you sir
ठीक है, सीट।
thank you
Yatharth, आपका इंटरव्यू आठ ही तारीख को है, कब जा रहे हैं आप?
हाँ सर। सर मैं फिफ्थ को निकलूँगा प्री देने के बाद।
ओह हाँ, तो Yatharth आपका ये पहला इंटरव्यू होगा स्टेट में?
हाँ सर पहला है।
No UP, no Bihar, nothing?
नहीं सर।
Okay. UPSC का भी इंटरव्यू दिया है?
सर नहीं इंटरव्यू नहीं दिया।
नहीं दिया, मेंस नहीं दिया है। What is your take? आपको क्या लग रहा है कि आपका इंटरव्यू किस दिशा में गया? You are happy with your performance या लगता है कि नहीं चीज़ें करने की ज़रूरत है?
सर मेरे ख्याल से एवरेज गया। एक दो जगह मेरे को स्टैटिक डेटा पता नहीं था और <laughs> शायद एक दो जगह मैंने एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स भी दे दी।
राइट। सी Yatharth, मेरी सलाह तो सिर्फ इतनी है कि देखिए आप एक ब्राइट कैंडिडेट हैं, आप एक अच्छे इंस्टीट्यूशन से पढ़े हुए हैं और आपकी पर्सनालिटी में एक आत्मविश्वास जो है वो रिफ्लेक्ट होता है, which is definitely a big plus. But when it comes to the interviews like this, तो आपसे जिन चीज़ों की उम्मीद की जाएगी उनमें एक दो चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें आप तुरंत हासिल कर सकते हैं, जिसके लिए बहुत तैयारी की ज़रूरत नहीं। मैं बात कर रहा हूँ कम्युनिकेशन के स्तर पर। इन जनरल आपकी एंट्री ठीक है, लेकिन मैं उम्मीद करूँगा कि लाउडली आप तेज़ आवाज़ के साथ परमिशन मांगें अंदर एंटर करने के लिए, फिर पास में आके खड़े हों और लाउडली ही ग्रीट करें।
प्लीज़ अंडरस्टैंड, स्टेट के इंटरव्यूज, यूं यूपीएससी में भी ये मैटर करता है, लेकिन स्टेट में ज़्यादा मैटर करता है because you have around 11-12 minutes, maximum 15, जिसमें आपको बोर्ड मेंबर्स की अटेंशन ग्रैब भी करनी है और अपने बारे में एक पॉजिटिव राय भी बनवानी है। So you don't have that margin of error जो कि आपको यूपीएससी में कभी-कभी मिल जाता है कि even if you go for a slow start you have that elbow room कि आप उसमें अपनी परफॉर्मेंस अच्छी कर लेंगे। इसमें अगर आपने शुरू में ही अटेंशन ग्रैब नहीं की देन यू लॉस्ट, ठीक है ना। तो try and make it meticulous शुरू में, ठीक है। एक टेम्पलेट बना लीजिए दिमाग में और बार-बार दोहराइए, ठीक है, कि आप लाउडली परमिशन मांगेंगे, स्मार्टली वॉक इन करेंगे, सबको ग्रीट करेंगे अप्रोप्रिएट ऑर्डर में, उम्मीद करेंगे इसे आपके कि आपको बैठने के लिए कहा जाए, नहीं तो परमिशन लेंगे और बैठेंगे, and it should be loud, ठीक है, इसे दोहराना है। सेकंड, अगर मुझे आपको एक सलाह देनी हो तो मैं कहूँगा कि एक बड़ा सा पोस्टर बनाइए जिस पे लिखिए बी फॉर्मल और उसे रूम के ठीक सामने पेस्ट कर लीजिए, जो आपको लगभग 18 घंटे दिखे। सोने के अलावा सब जगह लगातार आपको ये दिखाई दे कि आपको फॉर्मल होना है। अभी क्या है, वर्बल नॉन वर्बल दोनों कम्युनिकेशन में आप बहुत इनफॉर्मल हो रहे हैं, ठीक है, वर्बल में भी और नॉन वर्बल में भी। वर्बल में इनफॉर्मल कैसे हो रहे हैं, कई सारी जगहों पर आप, अ, ऐसे वर्बलाइजेशंस कर रहे हैं जिन्हें, अ, अवॉइड, अ, किया जा सकता है। मसलन आपके वाक्य ही शुरू हो रहे हैं बट से, which is a big no-no when it comes to, uh, serious formal interviews. You cannot start your sentence with but or no. I mean, it's a golden principle of, uh, any civil services interview कि वाक्य कभी भी ना तो बट से शुरू होना चाहिए ना नो से शुरू होना चाहिए। ये अगर ज़रूरत पड़ रही है तो पहले सेंटेंस फ्रेम कीजिए ताकि ये बीच में या बाद में आए। Even if you for example you disagree with certain thing, तो नो से वाक्य नहीं शुरू करते हैं। आप एक वाक्य बोलते हैं जिसमें जो नेगेशन है वो बाद में आता है, शुरू में नहीं आता, ताकि आप ये ना देखें कि आप बोर्ड के साथ कन्फ्रंटेशन में हैं, ठीक है ना।
Okay okay sir, okay
ऐसा लगेगा कि आप बोर्ड के साथ सिंक में हैं, बस आपकी राय थोड़ी सी इस मामले में डिफरेंट है। You getting the whole thing? आपको फॉर्मल होना है, which is the most important. आपका बहुत ज़्यादा हाई हैंड मूवमेंट है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा है, अगेन, uh, इनफॉर्मल होने की निशानी है, ठीक है।
okay
जैसा आपने कहा ना केवल एक्सट्रीम, uh, स्टैंड कई जगह पे ले रहे हैं, बहुत जगह पर आप चलता है वाला एटीट्यूड दे रहे हैं। Especially when this Bhojpuri songs was being discussed, you cannot say that it is okay to objectify. More or less you said it, क्या कोई बात नहीं, I don't think ये सीरियस बात है कि ऑब्जेक्टिफिकेशन हो रहा है, होने दीजिए। No, you can not say that. You want, You are budding civil servant.
okay.
आप ये कैसे कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिफिकेशन होने दिया जाए या हमारी संस्कृति का हिस्सा है इसलिए चलने दिया जाए? नहीं, ठीक है। Rephrase it in a in a manner जिससे ऐसा न लगे कि आप ऑब्जेक्टिफिकेशन को एंडोर्स कर रहे हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि राय बदलिए, किसी मामले में नहीं कह रहा हूँ, लेकिन उसकी रिफ्रेजिंग कैसी होनी चाहिए इस पर विचार कीजिए, ठीक है ना। उसे देखिए, हालांकि इस पर तो राय भी बदलेंगे तो अच्छी ही बात रहेगी, ठीक है।
दूसरा, थिंकिंग पोस्चर थोड़ा सा और बेहतर हो सकता है, टाई बेटर चूज़ कर सकते हैं आप। एक आध जगह पे नॉलेज डेफिसिट दिखाई देते हैं, उसको आप देख लीजिएगा किन एरियाज़ में अभी आपको, जैसा आपने कहा, आप जैसे स्टैटिक डाटा कह रहे हैं वो, और स्टेट के बारे में जितना जान सकते हैं उसे देख लीजिए, क्योंकि आपसे बात करते समय बोर्ड के मन में एक प्रेजुडिस होगा कि you are an outsider, not just an outsider, you are coming from Haryana. तो यूपी वालों के साथ फिर भी थोड़ा सा एक एक्सेप्टेंस होता है, हरियाणा के साथ थोड़ा सा कम होगा, तो आपको उसको भी काउंटर करना है बिना सीधे शब्दों में कहे हुए, ठीक है ना। तो वो भी एक आपके पास एक एडिशनल ड्यूटी रहेगी। बाकी इन जनरल आपका पढ़ाई लिखाई अच्छी है तो उसका इस्तेमाल कीजिए और उसको अपने फेवर में रखिए, ठीक है ना।
Thank you, thank you sir.
All the best.